नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। बहुत स्वागत है आपका भविष्यवाणी के एक और एपिसोड में। आज बात करेंगे आपके साथ आने वाले सप्ताह में किस तरह की नई चीजें होने जा रही हैं, ये सप्ताह आपके लिए कैसा रहेगा, कितना खुशहाल आप रहेंगे, क्या-क्या मुसीबत आ सकती हैं, और ये चर्चा करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं पंडित चंद्रशेखर शर्मा जी। पंडित जी, बहुत स्वागत है आपका News World India में।
ओम नमः शिवाय। नमस्कार। आत्मा त्वं गिरजामति सहचरा प्राणा शरीरं ग्रहं पूजा ते विषयोपभोग रचना निद्रा समाधि स्थिति संचारः पदयो प्रदक्षिण विधे स्तोत्राणि सर्वा गिरो यत्यत् कर्म करोमि तत्तदखिलं शंभोस्तवाराधनम्।
भविष्यवाणी के इस खास एपिसोड में हम आपको बताएंगे आपके राशि के अनुसार आपके आने वाला सप्ताह कैसा रहेगा और आप किस तरह से उपाय करके अपने आने वाला सप्ताह खुश कर सकते हैं और अच्छा बना सकते हैं और जो भी दोष होगा उसे किस तरह से दूर कर सकते हैं। सबसे पहले मेष राशि का जिक्र करेंगे। पंडित जी, मेष राशि के जातकों के लिए सप्ताह कैसे रहने वाला है?
मेष राशि। मेष राशि के जातकों की इस सप्ताह मन की शांति घटेगी। इस दौरान गुप्त शत्रुओं से बहुत सावधान रहने की जरूरत रहेगी। राजनीति में किसी पद या अधिकार की प्राप्ति के लिए अभी आपको थोड़ा और इंतजार करना होगा। भूमि भवन से जुड़े मामले को बहुत सावधानी के साथ हल करने की कोशिश करें। सप्ताह के मध्य में व्यवसाय को आगे बढ़ाने के अवसर मिलेंगे, लेकिन किसी बड़ी योजना में धन निवेश करने से पहले अपने शुभ चिंतकों की सलाह लेना ना भूलें।
पंडित जी, मेष राशि के जो जातक हैं उनके लिए क्या खास उपाय कर सकते हैं वो?
जी। मेष राशि के जातकों को इस समय मंगलवार के दिन बंदरों को चना और गुड़ खिलाना बहुत ही श्रेयस्कर है।
अगली राशि वृष राशि है। वृष राशि के जातकों के लिए सप्ताह कैसा रहेगा पंडित जी हमें बताएंगे।
वृषभ राशि के जातकों का मन इस सप्ताह आवश्यक कार्यों से भटक सकता है और सप्ताह के प्रारंभ में परिजनों अथवा कार्य क्षेत्र में किसी से वाद विवाद भी हो सकता है। किसी भी कार्य को करते समय बिल्कुल भी जल्दबाजी ना करें। वाहन अत्यंत सावधानी से चलाएं, अन्यथा आपको चोट लगने की भी आशंका है। कैरियर और कारोबार से जुड़े किसी बड़े फैसले को लेते समय वरिष्ठ लोगों की सलाह लेना ना भूलें। सप्ताह के अंत में अनावश्यक चीजों पर धन खर्च होने से मन खिन्न रहेगा।
पंडित जी, इस राशि के जो जातक हैं उनके लिए क्या खास उपाय रहेगा?
जी।
अपनी माता को प्रसन्न रखें, माता की सेवा करें, उनके पैर दबाएं, उनको यथाशक्ति माता को प्रसन्न रखने की कोशिश करें तो इनके लिए बहुत सौभाग्यवर्धक होगा।
और भविष्यवाणी में अगली राशि है मिथुन राशि। मिथुन राशि के जातक के लिए कैसा सप्ताह रहेगा, कैसा बीतेगा, पंडित जी बताएंगे हमें।
मिथुन राशि के जो जातक हैं उनको इस सप्ताह नई योजना पर कार्य करने के अवसर प्राप्त होंगे और सही दिशा में प्रयास करने और चीजों का प्रबंधन करके आप अपने टारगेट को प्राप्त करने में भी कामयाब हो सकते हैं। हालांकि कोई भी बड़ा निर्णय लेते समय अपने शुभ चिंतकों, माता-पिता की सलाह लेना ना भूलें। बेरोजगार लोगों को रोजगार के नए अवसर प्राप्त हो सकते हैं। थोक व्यवसायियों के मुकाबले छोटे कारोबारियों का समय अपेक्षाकृत ठीक रहेगा। स्वास्थ्य संबंधी दिक्कतों की अनदेखी ना करें, अन्यथा आपको अस्पतालों के चक्कर भी लगाने पड़ सकते हैं।
और ये समस्या दूर करने के लिए पंडित जी इनके पास क्या उपाय हो सकता है?
इनके लिए उपाय है, नित्य प्रति भगवान भोलेनाथ को जल अर्पण करें।
अगली राशि कर्क राशि है। कर्क राशि के जातक कैसे अपना सप्ताह जो है बेहतर कर सकते हैं, पंडित जी हमें बताएंगे।
जी, कर्क राशि वाले जातकों को सप्ताह की शुरुआत में आपका मन अपने लक्ष्य से भटक सकता है। किसी के फटे में टांग अड़ाने से बचें, अन्यथा बाद में आपको पछताना भी पड़ सकता है। बीमा, फाइनेंस और मार्केटिंग का काम करने वालों का समय चुनौतीपूर्ण है। सप्ताह के मध्य में व्यापार में किसी भी प्रकार का जोखिम उठाने से बचें। घर के किसी वरिष्ठ की सेहत को लेकर मन चिंतित रहेगा और महिलाओं का अधिकांश समय धार्मिक कार्यों में बीतेगा।
और इनके लिए क्या खास उपाय हो सकता है?
इनके लिए खास उपाय है, शनिवार और मंगलवार को सुंदरकांड का पाठ करें।
अगली राशि सिंह राशि है। सिंह राशि के जातकों के लिए पंडित जी सप्ताह कैसा रहने वाला है?
सिंह राशि के जातकों के लिए यह सप्ताह काफी राहत भरा होने जा रहा है। पारिवारिक एवं व्यावसायिक उलझनों को सुलझाने का वातावरण भी बनेगा। कार्यक्षेत्र में सीनियर और जूनियर दोनों का सहयोग मिलेगा। अप्रत्याशित रूप से बाजार अथवा किसी योजना में अटका हुआ धन आपको प्राप्त हो सकता है। छात्रों एवं युवाओं का अधिकांश समय मौज मस्ती करते हुए बीतेगा। प्रेम संबंधों में प्रगाढ़ता आएगी। जीवन साथी का पूरा सहयोग मिलेगा। सप्ताह के अंत में किसी परिजन से जुड़ा कोई दुखद समाचार मिलने से मन दुखी रहेगा।
और इस समस्या को सुलझाने के लिए ये क्या, अ, किस मंत्र का उच्चारण करें, क्या उपाय करें पंडित जी?
इनके लिए ओम ह्रीम हराय नमः इस मंत्र का जाप करना चाहिए।
अगली राशि कन्या राशि है। कन्या राशि के जातकों के लिए ये सप्ताह कैसा रहेगा?
जी, कन्या राशि के जातकों के लिए यह सप्ताह कुछ राहत भरा रहेगा और मित्रों एवं सहयोगियों की मदद से कार्य क्षेत्र से जुड़ी चुनौतियों से पार पाने में कामयाब भी होंगे। सत्ता पक्ष से लाभ के योग बनेंगे। हालांकि किसी बड़ी योजना में धन निवेश करने से पहले सोच समझकर निर्णय लें। सप्ताह के मध्य में घर के किसी सदस्य की सेहत को लेकर मन चिंतित रहेगा। इस दौरान महिला प्रोफेशनलों पर काम का दबाव भी रहेगा। प्रेम संबंधों में किसी भी प्रकार की जल्दबाजी से बचें।
पंडित जी, इनके लिए कोई खास मंत्र?
जी, इनके लिए मंत्र है ओम नमो भगवते वासुदेवाय। इस मंत्र का यथाशक्ति जाप करें।
तुला राशि, तुला राशि के जातकों के लिए सप्ताह कैसा रहेगा पंडित जी?
तुला राशि के जातकों के लिए यह सप्ताह मिला जुला साबित होने जा रहा है। इस सप्ताह अपने कार्य क्षेत्र में गुप्त शत्रुओं से सावधान रहने की जरूरत है। विरोधी आपकी योजनाओं में अड़ंगे डालने की कोशिश कर सकते हैं। अनचाहे स्थान पर स्थानांतरण भी हो सकता है। पारिवारिक समस्याओं को सुलझाते समय स्वजनों की भावनाओं की अनदेखी ना करें। कामकाज के साथ आपको अपनी सेहत का भी ध्यान रखने की सख्त जरूरत है, अन्यथा लापरवाही के चलते कोई पुराना रोग भी उभर सकता है।
इनके लिए क्या खास उपाय हो सकता है पंडित जी?
जी, इनके लिए खास उपाय है, स्नान करते वक्त उसमें केसर और हल्दी डालकर स्नान करें।
वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि के जो जातक है पंडित जी, इनके लिए आने वाला सप्ताह कैसा रहने का?
जी। वृश्चिक राशि के जातकों के लिए इस सप्ताह शुरुआत में कैरियर कारोबार में प्रगति का वातावरण बनेगा। कार्य क्षेत्र में सीनियर आपके काम की प्रशंसा करेंगे। लंबे समय से अटकी योजनाओं को आगे बढ़ाने का मौका मिलेगा। किसी वरिष्ठ की मदद से भूमि भवन से जुड़े विवाद को सुलझाने से मन को सुकून भी मिलेगा और सप्ताह के मध्य में लंबी अथवा छोटी दूरी की यात्राओं के भी योग बनेंगे। यात्रा में सामान एवं सेहत दोनों का विशेष ध्यान रखें। प्रेम संबंधों में प्रगाढ़ता आएगी। जीवन साथी की सेहत को लेकर मन चिंतित रहेगा।
और ये चिंता दूर करने के लिए इन्हें क्या उपाय करना चाहिए पंडित जी?
चिंता दूर करने के लिए न भगवान शिव पर गाय का दूध, चीनी, जल मिलाकर चढ़ाना चाहिए।
अगली राशि धनु राशि है। पंडित जी, धनु राशि के जातकों के लिए सप्ताह कैसा रहेगा?
जी, धनु राशि के जातकों को इस सप्ताह दूसरों के भरोसे रहने की बजाय स्वयं अपनी जिम्मेदारियों का निर्वहन करना होगा। किसी भी कार्य को करते समय जल्दबाजी या लापरवाही से बचें, अन्यथा आपको नुकसान झेलना पड़ सकता है। कार्यक्षेत्र में काम के बोझ का दबाव बना रहेगा। कारोबारियों को बाजार में अटके धन को निकालने में मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा। सप्ताह के मध्य में आर्थिक दिक्कतें बढ़ सकती हैं और उधार लेने की भी नौबत आ सकती है। इस दौरान बने बनाए कार्यों में अचानक से कुछ रुकावटें भी आ सकती हैं।
और इनके लिए क्या उपाय हो सकता है खास पंडित जी?
इनके लिए महीने में दो बार प्रदोष आता है, प्रदोष व्रत, प्रदोष व्रत करना चाहिए।
और अगली राशि मकर राशि है। मकर राशि के जो जातक हैं उनके लिए क्या कुछ खास रहेगा पंडित जी?
जी। मकर राशि के जातकों के लिए यह सप्ताह मिला-जुला साबित होगा। सप्ताह के प्रारंभ में पारिवारिक दायित्वों का निर्वाह करने में परिजनों का सहयोग भी मिलेगा। नौकरी पेशा लोगों का अपने अधिकारियों से तालमेल बढ़ेगा। सप्ताह के मध्य में करियर कारोबार से जुड़ी किसी बड़ी अड़चन को दूर करने पर आप राहत की सांस लेंगे। महिला प्रोफेशनलों पर कार्य का बोझ बना रहेगा। संतान पक्ष से जुड़ी कोई बात आपको चिंता सताएगी। इस सप्ताह अपनी सेहत को लेकर आपको बहुत सावधान रहें, अन्यथा आपको दिक्कतों का सामना भी करना पड़ सकता है।
और इन दिक्कतों से निपटने के लिए क्या खास उपाय इनके लिए हो सकता है?
कुशा के जल से भगवान शिव का रुद्राभिषेक करें।
अगली राशि कुंभ राशि है। कुंभ राशि के जातकों के लिए कैसा सप्ताह रहेगा पंडित जी ये?
कुंभ राशि के जातकों को सप्ताह की शुरुआत में नई कार्य योजनाओं पर काम करेंगे। थोक व्यापारियों के मुकाबले फुटकर व्यापारियों का समय बहुत बेहतर है। हालाँकि धन के लेन देन में अत्यंत सावधानी बरतने की आवश्यकता होगी। संतान पक्ष से जुड़ी कोई चिंता आपको सताएगी। भूमि भवन संबंधित विवाद को कोर्ट कचहरी के बाहर ही निपटा लेना बेहतर रहेगा। पारिवारिक समस्याओं को निपटाते समय आप इसमें आकर कोई भी निर्णय लेने से बचें। प्रेम संबंधों में मजबूती आएगी।
और इनके लिए क्या खास उपाय?
जी। इनके लिए खास उपाय है जी, पांच बेलपत्र उन पर ओम ओम लिख करके भगवान शिव को अर्पण करें।
और हमारी आखिरी राशि है मीन राशि। मीन राशि के जातकों के लिए सप्ताह कैसा रहेगा पंडित जी?
मीन राशि के जातकों को इस सप्ताह मन में उत्साह और सकारात्मक विचार आपको अपनी कार्य योजना को आगे बढ़ाने में मददगार साबित होंगे। सप्ताह के प्रारंभ में ही संतान पक्ष की तरफ से कोई सुखद समाचार भी मिल सकता है। हालाँकि छात्र एवं युवा वर्ग इस दौरान भावुकता या जल्दबाजी में आकर कोई निर्णय लेने से बचें।
प्रेम संबंधों में विशेष रूप से सावधानी अपेक्षित है। सप्ताह के अंत में लंबे समय बाद किसी प्रियजन से संपर्क होगा। महिलाओं का अधिकांश समय धार्मिक कार्यों में ही बीतेगा।
और इनके लिए क्या खास उपाय हो सकता है पंडित जी?
इनके लिए खास उपाय है जी, ये ओम नमः शिवाय यथाशक्ति चलते फिरते अजपा जप कर सकते हैं।
बिल्कुल, और उम्मीद हम करते हैं कि जो पंडित जी ने उपाय बताए हैं वो आपके लिए कारगर साबित होंगे। आज के भविष्यवाणी के एपिसोड में फिलहाल के लिए इतना ही। अगली बार फिर लौटेंगे खास एपिसोड के साथ।
श्री वर्चस्वमायुख्यमारोग्यमाविदाच्छोभमानं महीयते धनम धान्यम पशुं बहुपुत्रलाभं सत्संवत्सरं दीर्घमायुः। ओम नमः शिवाय। नमस्कार।